आज हम जो देख रहे हो एपिसोर नुबर 23 में स्थी के अंदर देख रहे है तो अपना जो नोन एक्जे डिफ्रेंसल एकोईशन हम जो पढ़ रहे है बच्चों जो आपने एपिसोर नुबर 21 में 22 में कर रहा है उसका ही कंटिविशन करते हुए हम इसका पार्ट 3 देखने ज हो पी गया तो आज हम जो नोन एक्जे डिफ्रेंसल एकोईशन देख रहा है वो कुछ इस तरीके से यानि आपको एपिसोर नुबर 21 से भी वो सहल नहीं हो रहा है एपिसोर नुबर 22 मेथड से भी वो सहल नहीं हो सकता है तो फिर आपको उस जगा पे आपको इस एपिसोर यानि इस मेथड को अप्लाए करना होगा तभी या कि आपका जो नोन एक्जाट इकोईशन है वो सफोल होगा तो चलो इस मेथड को अप्लाए करते है तो अच्छो इसमें सबसे पेले होता है कि आपको क्या करना होता है फिर देलन अपॉन डेल एक्स करना होता है उसका सब करना है और उसके साथ इसको multiply करना है 1 upon n को जो answer आए वो which is function of x only होना चाहिए यानि ऐसा answer आना जाए जिसमें x small is down हो ठीक है जब वो ऐसा होगा यानि मान लो कि यह method apply हो जाएगी फिर आपना integrating factor क्या होगा integrating factor होगा आपना e raise to integration f of sbx तो integrating factor क्या होगा जो भी answer आएगा उससे आप यह पूरे equation को multiply करोगे तो यह पूरा non xz equation है वो xz के अंदर convert हो जाएगा तो यह आपको नहीं समझ में आ रहा है तो च्छोड़ो example के चुम समझते है बच्चो तो सबसे पहला आप पता है exact equation कीस तरीके से form से होता है m dx plus n dy is equal to 0 के साथ compare करते है तो यहाँ पे m क्या है हमारे पास m है यहाँ पे x square plus y square plus n ठीक है बच्चो तो यहाँ पे n क्या होगा n होगा हमारे पास x y हो जाएगा यहाँ पर अब हमें क्या करना है del m upon करना है हमें del y m का with respect to y करेंगे तो यह तो 0 x वाला bitum 0 y square क्या हो जाएगा 2y and बच्चो del n upon del x करेंगे del n upon del x करेंगे तो y क्या हो जाएगा constant x का हो जाएगा 1 तो सिर्फ आएगा y फिर आपको क्या करना है 1 upon n तो अब हमें करना है 1 upon n तो बच्चों आप यह चेक करने जा रहे है 1 upon n तो n की value कितनीय है n की value xy मैं यहाँ पर लिखता हूँ 1 upon n की च 자 אומר xy फिर हमे क्या करना है नेगे डेलेलें पान डेल leftover do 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 कि कितना है डेलेम पान से यहां पर रखेंगे तो यहां पर रखेंगे हम 2y, ठीक है, पहर क्या करना है, रख है, इसको सोल करें चो, तो舟 क् nuclear 2y-y होता है तो 1 1 upon xy into y, yy के हो जेगा, cancel, अब जो भी answer आए, वह answer का है 1 upon x, तो क्या है function of x है, हाँ function of x है, यहाँ पर जो भी term आए, it is in the form of x, that means यह method एपला होगी, क्योंकि आपका जो answer आना चाहिए, वो x के form में आना चाहिए, यानी x वाले डरम आने चाहिए, x के अलाव बोड़रम आता ह e raise to integration f of x dx, चलो उसको solve करते है, ठीक है, let's do it, let's do it, तो अभी यह integrating factor है, वो होगा, e raise to integration f of x dx, बच्चो चलो solve करते है, f of x कितना है अपना 1 upon x dx ठीक है, उसकी जगा पर मैंने 1 upon x लिख दिया, अब e raise to 1 upon x का integration क्या होगा, log x, यहाँ पर में का लिख सकता हूँ, log x, लेकिन log का base क्या होगा, e क्योंकि है natural log है, तो अभी आपको पता है बच्चो जब log e raise to log हो, यानि e log ही ऐसा आजाएगा, तो वो क्या हो रहता है, cancel तो बच्चे क्या क्या है, सिर्फ x होता है, ठीक है, according to log root, ठीक है, तो यहाँ पर answer क्या है, आपने पास integrating factor का answer आया, x, ठीक है, तो factor की मदद से multiply करो, यह जो पूरा non exact equation हो, किसमे convert हो जाएगा, exact के अंदर, चलो पूरे equation को x से multiply करो, यहाँ पे x से करो, यहाँ पे हो जाएगा xy square, यहाँ पे हो जाएगा x square, यह होगा dx, यहाँ पे करो के तो आएगा x square y, dy is equal to 0, तो यह क्या हुआ, mdx plus n dy is equal to 0, यह पूर exact equation हो गए, आपको check करना है, तो कर सकते हो, ठीक है, फिर तो हमारा पास पता है, एक बार exact equation हो जाएगा, तो हमारा solution क्या है, हमारा solution है integration mdx, जिसमें हमें y को रखना पढ़ता है constant, तो mdx यह पूरा term आएगा, x cube plus xy square plus x square dx plus integration n dy, पर उसमें m से कौन सा term लेना है, containing y only, तो n ठीक है बच्चो, x square y है, containing y only, ऐसा कोई term है, y के साथ कूछ नहीं होना चाहिए, इसमें y होना चाहिए, यहाँ पर हमें 0 लिख दूँगा, 0dy, पर सामने जो 0 ही आएगा, ठीक है, तो इसका integration को तो आपको y को क्या करना है, constant x cube का integration क्या होगा, x dash 2, 4 by 4, फिर यहाँ पर हम y square पर तो क्या गरक्ठ है वाल है, constant, x का क्या जाएगा, x square by 2, ठीक है, फिर यहाँ पर क्या होगा, x square का, x cube by 3, इसका आपका answer लिखने की ज़रूत नहीं है, यूपि ऐसा कोई term था ही नहीं, जिसमे y था, इसको आप ऐसा लिख सकते हो, इसका integration 0 का integration हो जाएगा, c, तो कुछ नहीं होता है, वच्चो, जालता लोगो max, heart लेते हैं, heart कुछ है ही नहीं, आपको method follow करना है, integrations and defenses के formula आने चाहिए, step follow को आपका answer आगया होगा, ठीक है, आपको गरी वीडियो लेक्चर पसंद आए, उसको subscribe करें, share करें, होना इस दिए, बबाई